नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul Sagar है और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Rahul Sagar में। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के टॉपिक के बारे में। आज का टॉपिक हमारा क्या होने वाला है? आज का टॉपिक है हमारा Piaget's theory of moral development, Piaget का naitik vikash ka siddhant। ठीक, आज हम इसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। हम ज़्यादा समय को न लेते हुए हम सीधा अपने टॉपिक पर ही आते हैं। टॉपिक की शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक चीज़ एक चीज़ की इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, क्योंकि आ, मैंने जो है पियाजे, वाइगोत्स्की और Kohlberg इन तीनों की थ्योरीज में पहले करवा चुका हूँ। अगर आपने वो अभी तक वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ जाकर देखिए, उनको जो है अच्छे से डिटेल में डिस्कस वहाँ पर किया गया है। तो चलिए ज़्यादा समय को ना गंवाते हुए हम सीधा टॉपिक पर ही आते हैं। Piaget's theory of moral development. एक इन्फॉर्मेशन और ऐड करना चाहूँगा यहाँ पर, क्योंकि आ, एक Moral Development का सिद्धांत Kohlberg ने भी दिया है। आ, Kohlberg ने जो Moral Development का जो सिद्धांत दिया था, जो थ्योरी दी थी, वो किस पर बेस्ड थी, मतलब किस पर, आ, किससे इंस्पायर्ड थी? वो पियाजे की थ्योरी से इंस्पायर्ड थी, मतलब कि इसी थ्योरी से इंस्पायर्ड थी। आ, पहले तो ये आ, पहले पियाजे ने बात की थी naitik vikash के सिद्धांत पर, फिर उसके बाद Kohlberg ने बात की थी। किसने? पहले पियाजे ने थ्योरी दी थी Moral Development से रिलेटेड, फिर उसके बाद में Kohlberg ने बात की थी, जिसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और आज हम पियाजे की थ्योरी को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए, according to him moral development is the product of thinking, thought and actions interaction. यहाँ पर कहने का मतलब यहाँ पर यह है, पियाजे कहते हैं कि जो बच्चे का naitik vikash है, एक तरीके से प्रोडक्ट है किस किस चीज़ का, उसकी थिंकिंग प्रोसेस, उसके जो थॉट है, उसके जो सोचने की प्रक्रिया है और उसके जो विचार हैं, और वो किस तरीके से उन इन थॉट के बेस्ड पर क्या एक्शंस करता है, इन दोनों के बीच में जो परस्पर क्रिया होती है वो ही क्या कहलाता है, Moral Development कहलाता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि बच्चा क्या सोचता है और क्या उसके विचार है और उन उन विचारों के प्रति वो किस तरीके से एक्शंस ले रहा है, और इन्हीं दोनों का एक्शन और इंटर एक्शन और थिंकिंग और थॉट का जो इंटरेक्शन है, जो पारस्परिक क्रिया है, वो ही क्या है, Moral Development है। ठीक, बात कर लेते हैं आगे। According to him child goes through two stages. पियाजे के अकॉर्डिंग जो बच्चे का naitik vikash है वो टू स्टेजेस से होकर गुजरता है, मतलब कि टू स्टेजेस के माध्यम से होता है। पहली स्टेज है हेट्रोनॉमस और दूसरी स्टेज है ऑटोनॉमस। हेट्रोनॉमस को हिंदी में क्या कहेंगे, परायत कहेंगे इसे, हेट्रोनॉमस मोरालिटी मतलब कि परायत नैतिकता। और दूसरी क्या है, दूसरी कौन सी स्टेज है, दूसरी स्टेज है हमारी ऑटोनॉमस मोरालिटी, ठीक, मतलब कि स्वायत्त नैतिकता। ठीक, तो अगर हम बात यहाँ पर करें शुरुआत में जो बच्चों की जो थिंकिंग होती है, एक तरीके से जो सोच होती है रूल्स को लेकर के, मोरल जजमेंट को लेकर के, पनिशमेंट को लेकर के, तो वो क्या होती है, शुरुआत में तो बच्चे की सोच इनको लेकर के, रूल्स और रेगुलेशंस को लेकर के जो बच्चे की सोच होती है वो रिजिड होती है, मतलब कहने का यहाँ पर यह है कि कठोर होती है। ठीक, बट जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता चला जाता है उसी तरीके से इन रूल्स और रेगुलेशंस के प्रति जो बच्चे की सोच होती है वो क्या हो जाती है, एक तरीके से आ, एक कॉम्प्लेक्स होती चली जाती है। शुरुआत में तो कठोर होती है बट बाद में कॉम्प्लेक्स होती चली जाती है, ठीक, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है। ठीक, बात कर लेते हैं यहाँ पर हेटेरोनॉमस की। हेटेरोनॉमस मतलब कि स्वायत्त पर, स्वायत्त नैतिकता फाइव से नाइन ईयर्स की एज यहाँ पर बताई गई है। ठीक, आ, इसे हम अथॉरिटी भी कहेंगे। ठीक, सेकेंड स्टेज कौन सी हमारी? ऑटोनोमस स्वायत्त नैतिकता जो नौ से दस वर्ष की अवस्था में आती है। बात कर लेते हैं हेटेरोनॉमस में क्या कहा गया है, when other persons decide morality rules of your behaviour. Heteronomous stage में क्या होता है, हेटेरोनॉमस स्टेज में आ, वो रूल्स और रेगुलेशंस फॉलो कर, करने होते हैं बच्चों को या फिर एक व्यक्ति को, मतलब बच्चे हैं, बच्चा ही होता है पाँच से नौ साल का, तो आ, उस बच्चे को वो रूल्स फॉलो करने होते हैं जो उस पर समाज के द्वारा या फिर किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा थोपे गए हैं। मतलब एक तरीके से कहने का यहाँ पर ये मतलब कि when other person decides morality rules of your behaviour, मतलब कि यहाँ पर जो आपके जो मोरालिटी के रूल्स होंगे वो आपको वो वो रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे जो आ, किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा बनाए गए हैं, किसी अदर लोगों के द्वारा बनाए बनाए गए हैं। ये या तो आपके आपके माँ बाप हो सकते हैं, ये कोई आ, एक तरीके से बोल सकते हैं कि गॉड के द्वारा बनाए गए कुछ रूल्स हो सकते हैं, ये टीचर के बनाए गए रूल्स हो सकते हैं। मतलब कि कहने का यहाँ पर ये मतलब है कि हेटेरोनॉमस स्टेज में क्या करता है बच्चा, आ, दूसरों के बनाए गए नियमों के आधार पर चलता है। ठीक, बात कर लेते हैं ऑटोनॉमस की। ऑटोनॉमस जो नाइन से दस मतलब नाइन, नाइन टू टेन एज की अवस्था है, इसमें क्या होता है, when moral rules are self decided. Autonomous stage में क्या होता है, ऑटोनॉमस स्टेज में बच्चा उन रोल उन रूल्स को फॉलो करेगा जो उसके खुद के द्वारा चूज़ किए गए हैं, या फिर वो जो रूल्स खुद के द्वारा बनाए गए हैं, क्या या तो खुद के द्वारा चूज़ किए गए हैं या फिर खुद के द्वारा जो बनाए गए हैं, जो मतलब सेल्फ डिसाइडेड है, मतलब जो जिसका निश्चय जिस जिनका निर्माण उसने खुद ने किया है। ठीक, ऑटोनॉमस स्टेज में क्या होता है, बच्चा अपने खुद के रूल्स को फॉलो करेगा और उन्हीं के बेस्ड एक्शन लेगा, एक्शन लेगा। ठीक, Piaget emphasizes on how a child taken decision, not on what decision he taken. Piaget जो है, पियाजे इस बात पर जोर देते हैं, पियाजे ने, पियाजे ने इस बात पर जोर दिया है कि बच्चे क्या डिसीजन लेते हैं इस इसका कोई मतलब नहीं है, मतलब वो किस तरीके से डिसीजन ले रहे हैं ये महत्वपूर्ण बात है। पियाजे कहते हैं कि बच्चे क्या डिसीजन क्या डिसीजन ले रहे हैं किसी चीज़ को लेकर के, वो क्या डिसीजन ले रहे हैं ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, वो किस तरीके से, वो किस वे में, किस सोचकर, किस वे में सोचकर वो डिसीजन ले रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। उनका मतलब मानकर चलिए वो किसी आ, कोई उन्हें प्रॉब्लम दी गई, ठीक, अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम दी गई और उन्हें उनसे कहा गया कि आप इसके बारे में कोई आ, कोई डिसीजन लीजिए, तो पियाजे कहते हैं जो बच्चे का जो Moral Development है वो इस बात पर डिपेंड नहीं करता है कि आ, उन्होंने जो है आ, क्या डिसीजन लिया है, आ, ये डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से डिसीजन ले रहे हैं। ठीक, हाँ, मतलब उन्होंने ये जो डिसीजन लिया है वो कैसे लिया है। ठीक, तो तीन क्वेश्चंस के बारे में बात की है पियाजे की थ्योरी ने। How children thinks about अंडरस्टैंडिंग ऑफ रूल्स, रूल्स को समझना मतलब, uh, where do rules come from, मतलब, uh, बच्चे जो है शुरुआत में तीन क्वेश्चंस को उठाते हैं, रेज करते हैं, uh, मतलब कि ये रूल्स कहाँ से आते हैं, हु मेक्स रूल्स, मतलब इन रूल्स को कौन बनाता है, uh, कैन रूल्स भी चेंज, क्या रूल्स को चेंज किया जा सकता है। सेकंड कौन सी है, बी है moral responsibility, who is blame for bad things. जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि जो समाज में गलत चीज़ें हो रही हैं इसके लिए किसको ब्लेम किया जा सकता है। ठीक, आ, से, आ, अगला कौन सा है, अगला है justice, should the punishment fit crime, क्या आ, जो पनिशमेंट है, आ, क्या पनिशमेंट से ही जो क्राइम है वो ख़त्म हो सकता है। Are the guilty always punished, क्या जो हमेशा जो दोषी व्यक्ति है उसको पनिश्ड किया ही सही है। ठीक, तो यहाँ पर जो है ये तीन क्वेश्चंस के बारे में बात की है पियाजे की थ्योरी में। अंडरस्टैंडिंग ऑफ रूल्स, मतलब कि ये रूल्स कहाँ से आए हैं, कौन इन रूल्स को बनाता है, क्या ये रूल्स चेंज किए जा सकते हैं, या फिर मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें, क्या इन जो जो समाज में गलत चीज़ें हो रही हैं इनके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है। ठीक, इसके बारे में बात की गई है। जस्टिस की बात करें तो should the punishment fit crime, क्या पनिशमेंट्स ही क्या एकमात्र एकमात्र सोल्यूशन हो सकता है कि जिससे क्राइम बंद होगा, या फिर हमेशा ही जो दोषी व्यक्ति है उसको सज़ा दी जा, दी जानी चाहिए, या फिर किसी आ, कोई अन्य आ, कोई अन्य व्यवस्था करके एक तरीके से बोल सकते हैं कि जो गिल्टी व्यक्ति को आ, अच्छी राह पर चलाया जा सके, क्या ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये तीन क्वेश्चंस के बारे में पियाजे की थ्योरी में बात की गई है। ठीक, Piaget found that Piaget found that children's ideas regarding rules, moral judgment and punishment gets change as they grow older. मतलब पियाजे कहते हैं आ, पियाजे कहते हैं कि जब बच्चों के जो विचार हैं रूल्स को लेकर के या फिर मोरल जजमेंट को लेकर के, नैतिक निर्णयों को लेकर के, पनिशमेंट को लेकर के, वो क्या है चेंज होते जाते हैं जैसे जैसे बच्चे बड़े होते चले जाते हैं। रूल्स को लेकर के, रेगुलेशंस को लेकर के जो बच्चों का जो एक तरीके से आइडियाज़ हैं, जो उनका जो बोल सकते हैं उनका जो एक तरीके से उनकी जो सोच है इन रूल्स को लेकर के, रेगुलेशंस को लेकर के, जैसे जैसे वो बड़े होते चले जाते हैं, इन सो इनके प्रति जो सोच है वो क्या हो जाती है, वो बदलती जाती है जैसे जैसे वो बड़े होते चले जाते हैं। ठीक, बात कर लेते हैं आगे, आगे क्या कहा गया है। There are two stages of moral development given by Piaget. Piaget ने टू स्टेजेस के बारे में बात की है, हमने पहले दिखाया है आपको, हेटेरोनॉमस और ऑटोनॉमस मॉरलिटी। ठीक, morality imposed from outside, heteronomous morality में क्या है, आ, वो नैतिकता के नियम आपको फॉलो करने होंगे जो आपके ऊपर दूसरे लोगों के द्वारा थोपे गए हैं, दूसरे लोगों के द्वारा बनाए गए हैं, उन रूल्स के थ्रू आपको चलना होगा इस स्टेज में। बात करें हम ऑटोनॉमस स्टेज की, ऑटोनॉमस स्टेज जो है इसमें क्या होगा, morality based on their own, इसमें जो नैतिकता के नियम होंगे हमारे वो होंगे हमारे खुद के तैयार किए गए, आ, खुद के चूज़ किए गए हैं। ठीक, तो यहाँ पर क्या गया है कि आ, जो नियम वाला आ, नियम इसमें जो है ऑटोनॉमस मॉरलिटी में जो है नियम बनाने वालों के इरादों के साथ साथ परिणाम पर भी विचार किया जाएगा। ऑटोनॉमस मॉरलिटी की जो स्टेज है इसमें क्या करता है बच्चा जो रूल्स बाहर के थोपे गए हैं उन पर विचार करने लगता है और उन पर विचार इस तरीके से करता है कि वो सोचने लगता है कि जो नियम्स ये जो रूल्स या फिर रेगुलेशंस मैं जो फॉलो कर रहा हूँ इन रूल्स को किसने बनाया है और इन इस बनाने वाले का जो इरादा था वो क्या था और इससे क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। इस इन सभी जो क्वेश्चंस को बच्चा जो है रेज करने लगता है, उठाने लगता है कि और इसी बेस्ड पर जो है यहाँ पर ऑटोनॉमस मॉरलिटी की स्टेज में बच्चा खुद के चूज़ किए गए रूल्स के फॉलो रूल्स को फॉलो करके आगे बढ़ता है। ठीक, तो बात कर लेते हैं यहाँ पर टू स्टेज के बारे में। इसमें जो है अलग अलग कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। आ, इसके आ, मतलब डिफरेंस के बारे में बात कर लेते हैं। हेटेरोनॉमस मॉरलिटी में क्या क्या होता है और ऑटोनॉमस ऑटोनॉमस मॉरलिटी में क्या क्या होता है। ठीक, हेटेरोनॉमस की बात करें, during this stage children consider rules as being absolute and unchanging divine like. मतलब यहाँ पर कहने का ये है आ, इस स्टेज के दौरान बच्चे जो हैं इन रूल्स को ऐसा मानते हैं कि ये इनको चेंज नहीं किया जा सक किया जा सकता है। आ, या तो आ, ऐसा मानने लगते हैं बच्चे कि आ, ये जो रूल्स बनाए गए हैं ये किसी स्वर्ग द्वारा उतरे हैं या फिर आ, किसी भगवान के द्वारा बनाए गए हैं या फिर मतलब एक ऐसी अथॉरिटी है आ, जिसको मतलब एक ऐसी अथॉरिटी के द्वारा बनाए गए हैं जिनको चेंज नहीं किया जा सकता है। ठीक, the during this stage children consider rules as being absolute and unchanging. मतलब इस स्टेज में जो है जो रूल्स बनाए गए हैं उनको जो है कभी चेंज नहीं किया जा सकता है। बात करें हम ऑटोनॉमस की, तो children recognise there is no absolute right or wrong and that morality depends on intentions not consequences. Autonomous stage में क्या होता है, बच्चा जो है children recognise there is no absolute right or wrong. Children जो है बच्चा जो है ये मानकर चलता है कि आ, कुछ गलत और सही जैसा कुछ नहीं होता है। आ, आ, ये डिपेंड करता है कि उस व्यक्ति ने अगर कुछ काम गलत किया है तो उसका इंटेंशन क्या था। अगर उसका इंटेंशन सही है तो वो गलत नहीं है, मतलब उसके रूल्स के अकॉर्डिंग वो गलत नहीं है। ठीक, तो children recognise there is no absolute right or wrong, मतलब आ, सही और गलत जैसा समाज में कुछ नहीं है। That morality depends on intention non not consequences, मतलब उसके परिणामों पर आधारित नहीं है, आ, उसके परिणामों पर निर्भर नहीं है, उसका आ, जो मैटर करता है कि उसका इंटेंशन क्या था। ठीक, ऑटोनॉमस मॉरलिटी के स्टेज में बात कर लेते हैं दूसरी आ, दूसरे पॉइंट के बारे में हेटेरोनॉमस के। Children regard morality as obeying other people rules and laws which can't be changed. Children regard morality as obeying other people rules and laws which can't be change. मतलब आ, कहने का यहाँ पर यही मतलब है कि जो रूल्स हैं वो किसी ऐसी अथॉरिटी के द्वारा बनाए गए हैं आ, जो चेंज नहीं किए जा सकते। Children take other people's intentions and circumstances into account, start making more independent moral judgement in the second stage. मतलब जो सेकंड स्टेज बताई गई है जो ऑटोनोमस की, इसमें यही बताया गया है कि जो एक व्यक्ति का गलत करने, अगर वो कोई व्यक्ति गलत कर रहा है तो उसका इंटेंशन पर भी फोकस किया जाएगा, ना कि इस ना कि जो बाहर से थोपे गए नियम हैं, जो रूल्स हैं, उनके द्वारा उसको सज़ा दे दी जाएगी। उसका इंटेंशन क्या था, आ, उसके अकॉर्डिंग अगर उसका इंटेंशन सही था तो वो गलत चीज़ें भी वो सही है, मतलब कि रूल्स को चेंज किया जा सकता है, रूल को ब्रेक किया जा सकता है। ठीक, सेकंड स्टेज में they accept all rules that are made by some authority. ये मतलब ये, ये ऐसा इस स्टेज में बच्चा ये स्वीकार करता है कि जो रूल्स बनाए गए हैं वो किसी अथॉरिटी के द्वारा बनाए गए हैं, पेरेंट्स हो सकता है, टीचर या फिर गॉड, कोई भी हो सकता है। अगर बात करें हम ऑटोनॉमस में, तो ऑटोनॉमस में क्या होता है, their thinking becomes more like that of adult. मतलब इस स्टेज में बच्चे की जो थिंकिंग हो, हो जाती है वो एक तरीके से अडल्ट व्यक्ति के, अडल्ट व्यक्ति की तरह ही हो जाती है। ठीक, they believe that breaking the rule will lead to immediate and severe punishment. Heteronomous stage में क्या होता है, आ, वो बच्चा यह विश्वास करता है कि अगर वो रूल्स को तोड़ेगा, अगर वो रूल्स को तोड़ता है तो उसे जो है तुरंत उसे पनिशमेंट मिल जाएगा और कई तरीके से पनिशमेंट मिलेगा, मतलब कि उसे तुरंत पनिशमेंट मिल जाएगा। ठीक, तो और मतलब एक तरीके से सीवियर पनिशमेंट और इमीडिएट पनिशमेंट उसको मिल जाएगा। ठीक, बात कर लेते हैं यहाँ पर सेकंड की, आ, मतलब फोर्थ की। Older children don't just take consequences into account, they also consider motives. यहाँ पर जो है बच्चे के, आ, यहाँ पर जो है मोटिव्स पर पर भी ध्यान जाएगा, दिया जाएगा, मतलब कि उसका उद्देश्य क्या था, अगर उसने कुछ काम गलत किया है तो उसका उद्देश्य भी ध्यान में रखा जाएगा। ठीक, they think that rules can't be change and have always been the same as they are now. मतलब यहाँ पर ये कहा गया है, आ, रूल्स को चेंज नहीं किया जा सकता और वो बने ही रहेंगे, मतलब वो मतलब जैसे आज है वो आने वाले समय में भी वो ऐसे ही रहने वाले हैं। इस स्टेज में यह सोचता है बच्चा। Children now understand that people make rules and people can change them, they are not permanent. यहाँ पर बच्चा ये सोचता है कि जो रूल्स, रूल्स जो किसी अथॉरिटी के द्वारा बनाए गए हैं उनको चेंज किया जा, किया जा सकता है। यहाँ पर बच्चा ये समझ जाता है कि बच्चे ये जो रूल्स बनाए गए हैं किसी व्यक्ति के द्वारा ही बनाए जा सकते हैं और किसी व्यक्ति को बचाने के लिए इन रूल्स को ब्रेक भी किया जा सकता है। ठीक, अगर वो सही है तो। ठीक, यहाँ पर कुछ और स्टेज की बात की गई है। Moral Development से एनोमी, हेट्रोनॉमी, हेट्रोनॉमी सेकंड और ऑटोनॉमी, ये जो है इनको आप केवल याद कर सकते हैं। हेट्रोन और जो मोस्टली पूछी जाएंगी वो यही पूछी जाएंगी, हेट्रोनॉमस और ऑटोनॉमस मोरालिटी से ही यहाँ पर क्वेश्चन देखने को आपको मिलता है। In 1932 Piaget gave two main types of moral thinking.
इन्होंने जो है दो, दो प्रकार की सोच के बारे में बात की है, हेटेरोनॉमस मॉरलिटी और ऑटोनॉमस, यही है। ठीक, यहाँ पे क्या है, मॉरलिटी रियलिज्म किससे जुड़ी है, हेटेरोनॉमस से। मोरल रिलेटिविज्म ऑटोनॉमस से जुड़ा हुआ है। रूल्स आर डिवाइन, मतलब जो रूल्स है वो किसी स्वर्ग के द्वारा उतरे हुए हैं या फिर भगवान के द्वारा बनाए गए हैं हेटेरोनॉमस स्टेज में। मॉरलिटी ऑफ कॉन्स्टेंट्स एक्सटर्नल, मतलब बाहरी जो नियम है वो थोपे गए हैं बच्चे पर। ऑटोनॉमस स्टेज में क्या होता है, मोरल रिलेटिविज्म जो है इससे जुड़ा हुआ है ऑटोनॉमस से, और मॉरलिटी ऑफ कोऑपरेशन एक इंटरनल मतलब खुद के चूज़ किए गए हैं। ठीक, यहाँ पर यही बात की है, वही घुमा फिरा कर यही बात की गई है यहाँ पर। ठीक, तो चलिए दोस्तों आज की हमारी यही video थी। आई होप आपको video पसंद आई होगी। आ, अगर आ, मेरी आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली जो वीडियोस हैं उनको आप आसानी से देख सकें और इनका जो है एक तरीके से लाभ ले सकें। ठीक, तो आ, मैंने कुछ थ्योरीज भी बताई बनाई है, मतलब थ्योरीज की वीडियोस भी बनाई है मैंने कुछ, उनको भी आप जाकर देख सकते हैं। And thanks and thanks for watching.